यह गौँ को घहर है इनके बस चलती हूं मिलती हूं बात करते हैं इनके खलात जगरा देखते हैं अगर कुछ है तो गहर असलाम अलेकूम असाय है दुछा मूह लेट गए मैं भी मारता ना ठीक है वे जी आ खायर शुकर तुरा बेटा है जी ना ये मेरे महले याला है यह मा कांणी जतीम है अच्छा इंडी वाल्दाफोनी माश्यला कितना क्यूट बचने इस द्रू प्रेश्चा करा वाल्दाखोनी जी खायर किंदे कि महली आले रोटी बात शुका करा वह द्रू जायरा बड़ा अच्छा वालत बजूर के बाला नाई ने लू बिरा इन वड़ी मजदूरी तरन थां भांड़े हर शे देख इनो इन्दा कोई नी कराना लाई इन दे हर शे किन्दी पुंडी लाती है जे या वा रोटी ये महले आले पकार इसन हर शे शंदी जी में लाती है ते गिना घरे क को तरी में ते कराना ली ना कोई ये कराना लाई ये कि दही को है इनकी स्टोरी बहुत अर्द नाक है ये बच्चा विचरा यतीम है वालत इनके बजूर का है दो भाई हैं वो घर से निकल गया है भूप की वज़ा से वह बहर जाके बस्तिहाडियां वगरा करते हैं घर में आते ही नहीं अब ये मेहन बैठी है थेती मैं की पडोसे नूँ इनको रोटी वेगर लागे देती हूं चीजें खाने की ख्याल करते हूं बच्चे का ना माँ है समझव बाब बाब बज़ूर गया उसको बज़ूर को अपना पता नहीं है कि मैंने क्या करना है क्या नहीं क बाई जो है वह छोड़के चलेगें अब इनका कोई भी नहीं है जो इनकी खिदमत करें किफालत करें इनका ख्याल करें बिटा पढ़ते हो जिह जी क्लासिज पर देवे खुद भी पर देवे जी फिर मस्जिद पर देवे जी जी अचा इंशाललह इन बेटे को आल्रा वालता कानी वालद बजूर गे बस ना हो अन दे काबले वालद बच्चा बच्चा बिचरा बुंग पर्शान है मैं अचाना कायां तर्फ रखें सारी इंदाद करनी चाहें इंशाला जरूर तो रही हैं बहुंग वरीब लोग से सारी हल्प करो मतलब इन्ने दी हिम्मात है आ चाहें को कंटीनुव मतलब कोई हकदार मुस्तहिक किन कंटीन्यू यह हो जबच्चे ख़र्चा रिता वन्ये इतना लैख बच्चे कोई भी सीर्थ कानी वाल भी तलीम बगरा करें लाप ए ठीक इंशाला बेटा मैं जरूर आ सांथी के तरी हैल्प करें जरूर इंशाला थ तरी है градного चाहा बिंशाला था टे जरूर करें और एंग दयो जो के ताना मन्हें भी सीर्थ क कोई स चीर्थ क твор़।